Hello everybody, welcome to Mystic World 11.11. यह आप लोगों की collective reading है और आज हमारा topic है आपके person की true feelings. So, आजकल मैं ज्यादा collective readings इसलिए कर रही हूँ क्योंकि मेरे पस time थोड़ा सा short होता है. मेरी पूरी कोशिशे आने वाले दिनों में ज्यादा से ज्यादा पिके card readings मैं करूँ. So, आजका हमारा topic है आपके person की true feelings. वो truly आपके लिए कैसा feel करते हैं. So, आपकी regardless जो भी situation है, यह reading सब लोगों के लिए open है और यह reading बिलकुल timeless है. जब भी आपकी नजर से गुजरेगी आपका उस वक्त का message होगा. So, शुरुवात से पहले मैं हमेशा आपसे कहती हूँ के cards, possibilities बताते हैं, आपकी final destination safe divine source को पता है. Safe divine source को पता है कि finally आपकी life में क्या होना है. इसलिए आप लोगों ने अपने दिल और दिमाग को open रखकर इस reading को देखना है. इसके इलावा मेरे जितने भी subscribers हैं, thank you so much, अब सबके प्यार और support के लिए, I truly, deeply appreciate each one of you and I love you all. So, अगर आप नए है मेरे channel पर, आपने भी इसको subscribe करना नहीं भूलना है, पसंद आए तो like भी कर दीजेगा और share भी कर दीजेगा. So, अब हम start करते हैं और सबसे पहले आपके person की overall feelings देखेंगे. Six cards होंगे आपके person की overall feelings के लिए. सबसे पहले है unconditional love, फिर है crying, money, next है power, sacrifice, call, text. So, हो सकता है कि आप लोग less to no contact में हो और आप call text manifest कर रहे हैं, इंतजार कर रहे हैं अपने person की call का, text का. Money एक factor हो सकता है. So, कुछ ना कुछ sacrifice की जरूरत है, compromise की जरूरत है. Maybe, आप ये सोचते हैं कि आपने बहुत से sacrifices किये हैं, आप बहुत रोएं हैं अपने partner के लिए. और आपने बड़ा unconditional उन से प्यार किया है. So, हम देख आपके person की feelings रहे हैं overall. Also हो सकता है, आपके person finances को लेकर struggle कर रहे हैं, वो सोच रहे हैं आपको call करने के बारे में, आपसे बात करने के बारे में, उनका आपकी आवास सुनने का दिल कर रहा है. हो सकता है कि आपके person अगर आपसे separation में हैं तो वो रोएं भी हैं आपके लिए. और ये इनसान आपसे ये भी unconditionally प्यार करते हैं, बट उनको लगता है कि उनके पास enough power और पैसा नहीं हैं जिन्दगी में. आपके person की ये overall feelings हैं. So देखते हैं कि आपके person की true feelings आपके लिए क्या हैं, उनकी true feelings, spirit, मेरे viewer के लिए उनकी true feelings क्या हैं? Okay, ये तो बहुत सारे आगए, one by one हम लेंगे, ये दो आगए हैं, ये दो हम रख लेते हैं, we have five of pentacles, आपके person की true feelings, judgment, Two more cards, spirit, उनकी true feelings, मेरे viewer के लिए क्या हैं, उनकी true feelings, तो बहुत सारे आगए, उनकी true feelings, मेरे viewer के लिए क्या हैं, spirit, ओके ये अभी हमने देखा था और ये फिर आगया, ace of swords, yes, ये इनसान आपसे बात करना चाहते हैं, बड़ी honest communication चाहते हैं, clarity भी आपको देना चाहते हैं, और ये इनसान आपकी आवाज सुनना चाहते हैं, वो वाला message बड़ा strong आ रहा है, because ये इनसान loss फील कर रहे हैं, और वो ये फील कर रहे हैं, कि वो आपके बिना नहीं रह सकते हैं, सो हो सकता है, आपके person को ये realization हो रही है, कि वो आपके बिना नहीं रह सकते हैं, वाउ, क्योंकि आप उनकी wish fulfillment हैं, आप उनके सबसे अच्छे दोस्त हैं, जिस पर वो trust कर सकते हैं, जिससे वो share कर सकते हैं, अपने दिल की बात, सो आप उनके लिए बहुत important है, यहाँ पर Pisces, Cancer, Scorpio है, Libra, Gemini, Aquarius, Taurus, Virgo, Capricorn, ये star signs हैं, लेकिन मैं हमेशा आप से कहती हूँ कि regardless of star signs, अगर आप से energy match करती है, तो बिलकुल आपकी reading है, आपने star signs पर focus नहीं करना, energy पर करना है, bottom of the deck पर the magician है, यह आपके person की energy भी है और आपकी भी है, कि आप दोनों एक दूसरे को manifest कर रहे हैं, so with a call and text manifest कर रहे हैं, आप अपने person की तरफ से call and text, so यह एक indication है कि आप manifest कर लेंगे, यह इंसान आपसे contact कर लेंगे, because they really want to hear you, आपकी आवाज सुनना चाहते हैं, वो आपसे बात करना चाहते हैं, आपसे एक honest communication चाहते हैं, so five of pentacles के साथ आपकी reading शुरू हो रही है, अगर आप लोग इस वक्स separation में नहीं भी हैं, आपके person आपको खोने से डरते हैं, आपके person के दिल में आपको खोने का डर है, वो नहीं imagine करना चाहते हैं, कि आपको खो कर जिन्दगी कैसी होगी, उन्हें बहुत bad feel होता है, यानि दिल जैसे bad जाता है, दिल जैसे कम होने लग जाता है, पता नहीं मैं right word कैसे ढूँँ इस situation के लिए, excuse me, so आपके person को बड़ा sad feel होता है, जब वो यह imagine भी करते हैं, कि आप उनकी जिन्दगी में नहीं होंगे, उनका दिल घटने लग जाता है, yes, यह right word था, so यह इनसान आपको खोना नहीं चाहते हैं, और शायद यह realization अभी उन्हें recently हुई है, separation में हुई है, या किसी और का experience उन्होंने देखा है, उन्हें आपकी कदर हो गई है, कुछ ना कुछ ऐसा हुआ है, जो उनके लिए wake-up call थाबित हुआ है, चाहे वो आप लोगों की लड़ाई थी, चाहे किसी और के experience से, बट आपके person को recently realization हुई है, हो सकता है कल रात यह realization उन्हें हुई हो, आपके person को realization हुई है, कि वो आपके बिना नहीं रह सकते हैं, आपके पास उनकी happiness की की है, आप उनकी happiness हैं, आपके साथ वो खुद को complete ना भी feel करें, they really feel कि सिर्फ आप चाहिए हैं उन्हें जिन्दगी में, और उन्हें कुछ भी नहीं चाहिए है, सब कुछ आप में है उनका, they really feel, ये उनकी deep और true feelings हैं आपके लिए, हो सकता है कि ये इनसान कभी आपको ना दिखाएं, ये feelings, क्योंकि उनको ये shock हो दिखाने का कि वो बहुत strong हैं, वो किसी पर emotionally depend नहीं करते हैं, बट deep down ये इनसान आपके लिए बड़ा strongly feel करते हैं, कभी कबार लोग अपनी जूटी अनाओं के पीछे, अपना जूटा एक एक चेहरा लोगों को दिखाने के पीछे, अपने अच्छे अच्छे रिष्टे गवा देते हैं, ऐसा भी होता है, हो सकता है आपके person उन लोगों में से हो कि जो अपनी अना और अपनी pride में दिखाते ना हो अपनी feelings, हलाएं कि आपकी बहुत कदर है उनके दिल में, हो सकता है लेकिन वो आपको ना दिखाते हो, ये कदर शो ही ना करवाते हो, सो जो भी realization है, बहुत recently हुई है आपके person को, कि वो आपके बिना नहीं रह सकते, अधूरी हो जाएगी जिन्दगी, वो आपका loss नहीं देखना चाते हैं, उनसे नहीं होगा handle, आपका loss, बहुत मुश्किल होगा, अगर होगा भी तो बड़ा challenging होगा उनके लिए, बहुत मुश्किल से वो deal कर पाएंगे, तो वो नहीं deal करना चाहते हैं आपके loss से, आपकी absence से, वो नहीं deal करना चाहते हैं, वो आपके साथ होना चाहते हैं, तो ये इंसान आपसे बहुत प्यार करते हैं, इनकी true feelings हैं, और ये इंसान आपसे communicate करना चाहते हैं, अगर तो आपसे communication नहीं चल रही है, communicate करना चाहते हैं, honest communication चाहते हैं, आपको किसी बात पर clarity देना चाहते हैं, आपको शायद clarity की जरूरत थी किसी मौमले पर, तो आपके person आपको clarity देना चाहते हैं, let's see, उनकी true feelings spirit, उनकी true feelings मेरे viewer के लिए क्या है, उनकी true feelings मेरे viewer के लिए क्या है, उनकी true feelings मेरे viewer के लिए क्या है, spirit, उनकी true feelings, two cards, उनकी true feelings, बहुत सारे आ गए हैं, so हम यह सारे रख लेते हैं, so हमारे पास है deceit number 25, so इस deceit card से हमें पता चल रहा है, कि यह इनसान चुपाते हैं अपनी true feelings आप से, चुपाते हैं कि वो किता deeply feel करते हैं, you see number 39 throat chakra, yes, block है यह throat chakra, यह इनसान आपको नहीं बताते हैं ने देखा कि उनके दिल में आपके लिए बहुत deep प्यार है, unconditional, लेकिन वो आपको नहीं show करवाते हैं, नहीं वो बोलते हैं, वो नहीं express करते हैं, चुपाते हैं, wow, caring connections number 14, so again, यह इनसान आपकी बहुत परवा करते हैं, लेकिन नहीं दिखाते, and then the world number 29, so आप उनके लिए उनकी दुनिया हैं, आप सब कुछ है उनके लिए, कुछ लोगों के लिए यह long distance connection भी हो सकता है, and of course, with the world card, कुछ लोगों के दरमयान इस वक गैप आया हुआ है, distance आया हुआ है, emotional distance कहले हो सकता है, आप नाराज हों, लेकिन यह इनसान बहुत emotional इस वक्त tune in है, और आपके साथ connected नजर आ रहे हैं, आपकी परवा उन्हें है, बहुत परवा है, आपसे प्यार करते हैं, और आपके साथ यह जो भी gap है, उसको खतम करना चाते हैं, यह इनसान आपसे और दूर नहीं रहना चात करते हैं, ऐसा नहीं है कि वो आपसे प्यार नहीं करते, वो आपसे खुद यह सारी बाते कहने वाले हैं, तो जो आपके person ने अभी तक आपसे share नहीं किया है, वो आपसे वो share करने वाले हैं, कुछ ऐसी बाते आपसे कहने वाले हैं, जो उन्होंने कभी नहीं की हैं, आपके आपके परसन को realization हुई है और शायद ये realization भी हुई है कि it is very important कि वो communicate करें बहुत जरूरी है कि वो आपसे खुल कर बात करें अपने feelings के बारे में शायद ये realization भी हुई है आपके परसन को कि उन्हें wait नहीं करते रहना चाहिए उन्हें clearly आपसे communicate करना चाहिए two cards, spirit two cards one card, okay imagine so ये इंसान obviously ये है number 26, no 20, 26 किसी की age हो सकती है so ये इंसान आपको बहुत imagine करते है number one yang energy, so ये है masculine energy, चाहे male हो या female but ये है action की energy और ये बड़ी receptive energy भी है कि ये इंसान आपके प्यार को receive करने के लिए ready है आपके लिए action लेने के लिए ready है so ये है action की energy, yang energy so ये इंसान अपने आपको prepare कर रहे है उन्होंने बहुत सोच लिया, बहुत feel कर लिया imagine कर लिया, अब ये इंसान आपसे बात करने के लिए बिलकुल ready है किसी भी लम है ये इंसान आपको call कर सकते हैं text कर सकते हैं एक honest communication करेंगे आपसे so ये इंसान ये भी सोचते हैं कि जितना आपने उन्हें accept किया है शायद ही कोई इतना उन्हें accept करेगा जितनी आपने भी उनकी परवा की है वो ये भी feel करते हैं so सिर्फ ऐसे ही नहीं वो आपसे प्यार करते obviously आपने भी उनके लिए बहुत किया है जिसको वो acknowledge करते हैं समझते हैं और इसलिए भी वो आपसे और ज़ादा प्यार करते है one card spirit उनकी true feelings so ये आपके person की present time की feelings है हमारे was and new love so आप में से कुछ लों का ये नया connection हो सकता है या ये इनसान renew करना चाहते है इस connection को and then let your friends help you so हो सकता है कि वो अपने दोस्तों से मशवरा कर रहे है कि मुझे क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए है so ये जो new love का card आया है ये इनसान deep down truly ये feel करते हैं कि आपके साथ उन्होंने एक बहुत खुबसूरत connection experience किया है जो आपके साथ उन्होंने experience किया है वो किसी के साथ उन्होंने experience नहीं किया with the new love और आपके साथ उनको ऐसा feel हुआ कि ये जिन्दगी में उन्हें पहली दफ़ा प्यार हुआ है कुछ लोगों के लिए literally ये हो सकता है कि ये आपने पहली दफ़ा प्यार किया है पहली दफ़ा पता चला है कि unconditional love क्या होता है true love क्या होता है दिल में butterflies वो जो एक sweet pure love होता है कि किसी को देखकर खुश हो जाना बस किसी को देखकर ही खुश हो जाना उससे कोई लालच ना होना दिल से उसकी खुशी में खुश होना उसका चेहरा देखके खुश हो जाना आपके person ने ये feel किया है आपके लिए तो ये इनसान truly ऐसा feel करते है कि आप शायद उनकी जिंदगी के वाहिद इनसान है जिसके लिए उनने इतना ये sweet और pure love feel किया है जिसमें कोई मिलावट नहीं है तो ये इनसान आप से बहुत प्यार करते हैं दो और cards हम लेंगे टू cards उनकी true feelings मेरे viewer के लिए क्या है तीन cards आगे तो हम ये तीनों रख लेते हैं इस पर लिखा है consider your foundation look at how committed you are to love और इसका number है 50 so I do feel कि आपके परसन अपनी financial situation और materialistic जो 3D मामलात हैं उनके बारे में बहुत ज़दा concerned हैं इस वक्त इसलिए भी ये card आया है फिर हमरे पस embrace your emotions इस पर लिखा है allow your feelings to surface and be accepted so I really feel कि ये वो realization है जो आपके परसन को हुई है recently कि मुझे अपने emotions को embrace करना है मुझे अपने emotions को surface पर आने देना है और अपने परसन से share करना है जो मैं मुझे उसके लिए feel होता है क्योंकि आपके परसन का ये problem था कि वो expressive नहीं थे and then have patience love is patient and kind always so आपके परसन चाहते हैं कि आप थोड़ा सा patient रहे वो ये भी सोचते हैं और समझते हैं कि आप उनके साथ बहुत patient रहे हैं already आपने उन्हें बड़ी space दी बड़ा time दिया so वो appreciate करते हैं आपके patience को कि आप उन जैसे इंसान के साथ आप इतना ज़्यादा patient रहे ये इनसान ये भी feel करते हैं so with this card आपके person को ये realization हुए कि मुझे बात करनी चाहिए मुझे open up होना चाहिए मुझे communicate करना चाहिए अपने person के साथ यानि आपके साथ so ये इनसान embrace कर रहे हैं अपने emotions को allow कर रहे हैं so इस पर लिखा है freedom there is nothing stopping you the path is clear if you want it to be so आपके पास आपकी freedom है आप अपने partner को freedom दे कोई चीज आपको रोक नहीं सकती है जैसे आप चाहते हैं आपके पास आपकी free will है वैसे आप life गुजा रहे हैं अपने partner को भी freedom दे और पर इस पर लिखा है the past is now behind you release it and embrace new possibilities a new path is now available to you follow it with faith so past को भुला दे release कर दे जो भी negative energies है आपके परसन भी इस वक्त यही कोशिश कर रहे है past को भुलाने की आगे बढ़ने की I do feel कि आपके परसन को आपसे कोई गिला नहीं है so आपसे उन्हें कोई गिला नहीं है अगर उनके past में कोई experiences negative थे आपके इलावा उनको वो जरूर release कर रहे हैं अपनी जिन्दगी से वो तो उन्हें ने तभी release कर दिये थे जब आप उनकी जिन्दगी में आये थे so I feel कि आपके परसन को आपसे कोई गिला नहीं है यह message आपी के लिए आया है कि आप past को भुला दें अगर misunderstanding हो गई किसी वज़ा से आप लोगों के दर्मियान आपको लगा कि आपके person आपको आप पर you know, तबज्जों नहीं दे रहे हैं we have meditation brings answers and get more information so आपको encourage कर रहे हैं आपके angels, spirit guides कि आप meditate करें और information लें जो भी मौमला है जिस पर आप सोच रहे हैं आपके बस complete information नहीं है इसलिए conclusions पर मत आएं result ना निकालें पहले information ले complete फिर आपने कोई decision लेना है so कुछ channeled messages ले लेते हैं अगर आपके person अभी आपसे कुछ कहते तो क्या कहते उनकी true feelings क्या है what do you want वो जानना चाहते हैं कि आप क्या चाहते है I want to be honest and tell you what is going on in my life so यही बात है मैं आपसे शुरू बात से इस reading के कह रही हूं throat chakra, ace of swords ये इंसान आपके साथ honest होना चाहते है आपके साथ बात करना चाहते है खुल कर बात करना चाहते है I am not ready हो सकता है commitment के लिए आपके person ready नहों और क्यों ready नहीं है वो honestly आपको बताना चाहते है but ये इंसान आपसे प्यार करते है और आपके साथ चलना चाहते है I am not sure about my feelings so किसी के लिए ये message हो सकता है कि आपके person अभी feelings के बारे में sure नहीं है ये बहुत specific message है wait for me so बचाते हैं कि आप उनका इंतजार करें I can't stop rereading the messages you have sent me so वो बार-बार आपके messages को पढ़ते हैं I need more time so उने कुछ time चाहिए है यही बात शुरू से इस reading में आ रही है I want you to trust me वो चाहते हैं कि आप उनके साथ करें वो honestly आपके सामने open up होना चाहते हैं कि जिस तरह वो behave कर रहे हैं या जो भी वो फैसले ले रहे हैं वो क्यों ले रहे हैं और वो चाहते हैं कि आप उनके साथ चलें यह आपके परसन की true feelings है अब हम आपके yes and no question पर आएंगे आप अपने question को अपने जहन में रख लीजिए इसको मैं center कर लूँ आज फिर यह थोड़ी सी problem कर रहा है कैसे इसको मैं adjust करूँ ओके हो गया अब आप अपने question को अपने जहन में रख लीजिए साथ आपके लिए letters और numbers होंगे आपका name in a shill आपके partner का किसी का पूरा नाम भी आ सकता है life path number, house number car number सो शुरू करते हैं आपके yes and no question से हमारे पास है 1111 a so आप कहां से राया है no way it's a no so no way देखकर अगर आप sad हो गए है या परिशान हो गए है इसका यह मतलब भी होता है कि now is not the right time j, m, v, k, n, z, y, s, a, e, v, 1111, z, a, number six, g, g, l, o, 0 भी कह सकते हैं आप इसको, number seven, w, seven, i, m, b, 1111, wow, three 1111, j, k, s, k, x, o, l, m, h, 2, a, and, w so यह आपके letters और numbers हैं देख लिजे कैसे आप से match करते हैं और यह आपकी reading थी कुछ भी आपके लिए helpful रहा, पसंद आया, मुझे जरूर बताइएगा comment section में अगर आप नए थे मेरे channel पर like कीजेगा, share कीजेगा, subscribe करना मत भूलिएगा सो जाते जाते मेरी हमेशा आपके लिए दुआ होती है कि आप अपने जिन्दगी में जो भी manifest करना चाहते हैं new love, true love, आपकी जिन्दगी में जरूर manifest हो और जरूर होगा, क्योंकि you are worthy of love and you are lovable अपने आपको यह जरूर बताया करें, अपना धेर सारा ख्याल रखेगा I'll see you in my next video, till then, love you lots, bye bye